हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे gds की तरफ से आने वाली 12,828 पदों पर सेकंड मेरिट लिस्ट रिजल्ट 2023 को लेकर आ चुकी बहुत ही बड़ी अपडेट के बारे में। आप सभी लोगों के काफ़ी सारे कमेंट भी आए हैं। कल के दिन भी मैंने कुछ क्वेश्चन आंसर किए थे, उसके बावजूद आप लोगों ने काफ़ी सारे कमेंट किए हैं और बदले में आप लोग उसका रिप्लाई चाहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तीन तरह के कमेंट होते हैं। पहला तो आपके रिजल्ट डेट को लेकर, यानी कि सेकंड मेरिट आपकी कब जारी होगी, इसको प्रूफ के साथ में बताएंगे। इस बार कट ऑफ में बड़ा बदलाव होने के चांस है कि नहीं, और सेकंड लिस्ट में अभी कितनी सीटें बची है जहां पे आप लोगों को सिलेक्शन लेना होगा। इसके अलावा कम परसेंट वालों का क्या होगा और कोरोना वाले और जो साथ में सेटिंग और फर्जी वाले बच्चे हैं उनके साथ में कौन सी यहाँ पे जो है तो चाल चली जाएगी जिस वजह से वो बाहर होने वाले हैं। सभी सवालों के जवाब आपको दूंगा। अगर आप लोगों ने इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से आई हुई 12,828 पदों के लिए आवेदन किया और पहली लिस्ट में हाई कट ऑफ की वजह से आपका नाम नहीं आ पाया और आप लोगों का सपना है अपने गांव या ज़िले के अंदर इंडिया पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन करके एबीपीएम या बीपीएम के पदों पर सरकारी नौकरी पाने का, तो आप सभी लोग इस वीडियो में आखिरी तक जरूर बने रहें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और उसके बाद आप सभी से रिक्वेस्ट होगी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। सबसे पहले कल की वीडियो को ओपन करते हैं, उसके बाद वहां पे कमेंट पे चलते हैं, देखते हैं कौन-कौन से कमेंट आप लोगों ने किए हुए हैं। तो अभी हम आप लोगों के कमेंट को रीड करेंगे। सारे कमेंट को रीड नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ कमेंट को रीड करेंगे। देखिए यहाँ पे पहला कमेंट है 22 G I am A P W D certificate candidate of U T Jammu and Kashmir and I have a disability certificate of 50% of disability in my certificate and I have passed out my class 10th in year 2014। इसके बाद कुछ और बोला है, लेकिन मैं इनके क्वेश्चंस को समझ गया हूँ कि ये एक फिजिकल हैंडीकैप सर्टिफिकेट के साथ में टेंथ को 2014 में पास आउट किए हैं 50% मार्क के साथ। देखिए अभी यहाँ पे कीमत आपके फिजिकल हैंडीकैप सर्टिफिकेट की नहीं रह गई है, कीमत आपके टेंथ पास आउट होने की भी नहीं रह गई है। यहाँ पे केवल और केवल मैटर करता है आपका ये परसेंटेज। परसेंटेज के हिसाब से मेरिट जनरेट की जा रही और अगर मेरिट में आपका नाम नहीं आ पा रहा है तो फिर आप किसी काम के नहीं। कहने का मतलब ये है कि मेरिट में केवल उन बच्चों का नाम आएगा जिनका हाई कट ऑफ रहेगा, हाई परसेंटेज रहेगा। इसके अलावा आपको बता दें कि यहाँ पे जितने भी फिजिकल हैंडीकैप यानी पीडब्ल्यूडी से आवेदन किए बच्चे हैं उनका भी 100 में 100 नाम देखने को मिला है। तो अभी आपको इंतजार करना होगा। आप ओरिजिनल कैंडिडेट हैं जिन्होंने पीडब्ल्यूडी से 50% से आवेदन किया है, इस आस में कि आपको जॉब मिल जाएगी, लेकिन अभी आपको इंतजार करना होगा। इसके बाद देखें एस सी 94।
परसेंट उत्तराखंड से सेकंड लिस्ट में नाम आएगा। ये तो पहली लिस्ट आपको देखनी पड़ेगी कि एससी में कितना कट ऑफ गया है, उसके बाद ही बता सकते हैं। साथ ही साथ एससी में अगर 94 परसेंट है तो कहीं ना कहीं तीसरी या चौथी लिस्ट के अंदर आपके नाम आने की संभावना है। क्या हमारा नंबर आएगा क्या नहीं? 97.2, जी हाँ बिल्कुल 97.2 है तो आपका नाम आएगा। बस आपको यहाँ पे अपना सर्कल, डिवीज़न और कैटेगरी जो है तो मेंशन करनी पड़ेगी। इसके बाद देखिए जो अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, सर हम तो कोरोना से पहले वाले स्टूडेंट हैं, पढ़ाई करके 76 परसेंटेज लाए हैं, पर GDS में तो कट ऑफ ही 95 से ऊपर हो रहा है, सिर्फ कोरोना वालों का ही सिलेक्शन हो रहा है। आपका कहना एकदम सही है, कोरोना वाले बच्चे तो हैं ही, साथ ही साथ आपको यहाँ पे सेटिंग वाले, फर्जी नकली मार्कशीट वाले और साथ ही साथ मज़े लेने वाले बच्चों की संख्या भी हाई देखने को मिलेगी, जिस वजह से कट ऑफ 95 प्लस चला जाता है और सभी सीटें खाली रहती हैं। इसी वजह से पाँच से छः मेरिट लिस्ट आनी बाकी रह जाती हैं। इसके बाद देखिए, सर मेरा 89.3 परसेंट है, सर प्लीज़ बताएँ कि कौन से सर्कल से भरूँ, सर मैं यूपी से हूँ। देखिए अभी आप पूछ रहे हैं कि अगर 89.3 परसेंट है तो सर्कल चेंज करके भरूं तो इससे मेरा नाम आ जाए। ऐसा ही दिमाग हमने लगाया था कि नॉर्थ ईस्ट सर्कल में पहली लिस्ट में 79 78 वालों का हो रहा था, तो वहाँ से हम लोगों ने रिकमेंड किया कि आप लोग आवेदन करें, एक साल आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी लेकिन उसके बाद आपका सभी जो प्रॉब्लम है ट्रांसफ़र लेने के बाद सॉल्व हो जाएगा। लेकिन इस बार हमको क्या देखने को मिल रहा है कि जो नॉर्थ ईस्ट सर्कल है वहाँ पर हंड्रेड में हंड्रेड सभी बच्चों का नाम आया, तो फिर समझ जाइए कि यहाँ पर अब कोई भी ऐसा सर्कल और डिवीज़न बचा नहीं है जहाँ पर आपका चयन आसानी से हो पाएगा, क्योंकि हर जगह कंपटीशन टाइट हो चुका है, सभी को इस ट्रिक का पता लग चुका है और सभी लोग वहीं से आवेदन कर रहे हैं जहां से कट ऑफ कम जाता था। उसके बाद देखिए सर हम क्या करें, हमारे जलोर में तो हंड्रेड है, हमारे तो एटी सेवन है, फिर भी नहीं आया। देखिए जब हंड्रेड यहाँ पे कट ऑफ जा रहा है, हंड्रेड बच्चों का नाम आ रहा है, हंड्रेड वालों का नाम आ रहा है, तो एटी सेवन वालों का नाम तो अभी नहीं आएगा। आपको चौथी या पाँचवीं लिस्ट तक इंतजार करना होगा, या फिर अदर वैकेंसी जो कि साइकिल सिक्स की है उसका शॉर्ट नोटिफिकेशन भी आ चुका है, सत्रह तारीख तक में जारी हो जाएगा फुल नोटिफिकेशन, उसके लिए भी आपको इंतजार करना पड़ेगा। 95% ईडब्ल्यूएस हरियाणा से सर मेरा नंबर नहीं आया अब तक। देखिए अगर 95% हैं हरियाणा से हैं तो आपका नंबर अभी नहीं आएगा, क्योंकि ईडब्ल्यूएस जनरल कैटेगरी का ही पार्ट होता है और ईडब्ल्यूएस का भी 100 में 100 आना तय रहता है, क्योंकि जनरल वाले बच्चे 100 ले आ लेते हैं और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट उनका आसानी से बन जाता है। इसके बाद देखिए सर क्या एससी महाराष्ट्र कोई 90.40 कोई चांस है? अभी तो नहीं, कम से कम चौथी या पाँचवीं लिस्ट तक इंतजार करना होगा, क्योंकि अभी 100 में 100 वाले वेटिंग में हैं। सर मेरा 80.80 है ओबीसी कैटेगरी फ्रॉम महाराष्ट्र। देखिए अगर आपका 80 परसेंट है तो आपको तो इस लिस्ट में कहीं भी आपको जॉब देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि 12000 वैकेंसी और यहाँ पे 80 परसेंट है। कम से कम अगर ये कट ऑफ नीचे भी आती है तो 90 तक आ सकती है, वहाँ तक आपको उम्मीद रखनी चाहिए। सर ओबीसी परसेंट है महाराष्ट्र में तो कौन सी लिस्ट में नाम आएगा? ओबीसी का 75 परसेंट में यहाँ पे किसी भी लिस्ट में नाम नहीं आएगा। आपको बुरा ज़रूर लगेगा, लेकिन हकीकत यही है कि आपको साइकिल सिक्स में आने वाली तीस पैंतीस हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर वैकेंसी के लिए आवेदन करना होगा। गवर्नमेंट बेकार है सिक्सटी परसेंट यहाँ पे बट नाइन्टी परसेंट वाले की जॉब मिलेगा तो हम क्या कुछ ही नहीं है। इनका कहने का मतलब ये है कि गवर्नमेंट वाले बेकार हैं, सिक्सटी परसेंट वाले को जॉब नहीं देते, नाइन्टी परसेंट वालों को जॉब देते हैं तो हम बेकार हैं। ऐसा कुछ नहीं है, आपको ट्राई करते रहना है। कोरोना वाले आगे हैं, सिक्सटी परसेंट वाले एग्ज़ाम कराओ सर। तो कोरोना वाले और यहाँ पे जो बिना एग्ज़ाम वाले बच्चे हैं, जो एग्ज़ाम वाले हैं, जो सिक्सटी परसेंट अपनी मेहनत पर लेकर आए हैं, उनमें कोई अंतर नहीं कर रहा पोस्ट ऑफिस। इस वजह से यहाँ पे जो है तो आपको हाई कट ऑफ देखने को मिल रही है। कोरोना वाले बच्चों को भी यहाँ पे मान्यता देना पड़ेगा gds को, क्योंकि उस टाइम कोरोना आया तो स्टूडेंट का क्या गलती। अगर मान्यता नहीं दिया तो कोरोना वाले बच्चे बोलेंगे कि अगर मान्यता नहीं देना था तो नाइन्टी परसेंट एट सौ परसेंट क्यों दिया, हमें बोलना था कि क्या अब आपको बोलें। देखिए यहाँ पे आपका कहना सही है कि कोरोना वाले बच्चों को भी मान्यता देना चाहिए, क्योंकि कोरोना आ गया तो उनकी क्या गलती। लेकिन एक बात को समझिएगा कि जो बच्चे पास होने की हालात में भी नहीं थे उनको सौ परसेंट देना क्या सही बात है? और जो बच्चे पास होने हालात में नहीं थे उनका करना क्या चाहिए था कि नाइन्थ यानी कि नौवीं के परसेंटेज के बेसिस पे उनको टेंथ में परसेंट देना चाहिए था। यानी कि जो बच्चा कक्षा नौवीं में पचास परसेंट लेकर आया है उसको कहीं ना कहीं पचास या साठ परसेंट दे देते तो ठीक रहता, लेकिन हर एक स्कूल ने सभी बच्चों को नाइन्टी प्लस और हंड्रेड हंड्रेड देकर बिल्कुल सही नहीं किया, सही किया उनके जीवन के लिए। लेकिन gds के अंदर जो ओरिजिनल बच्चे हैं वो तो बिल्कुल इस बात को सही नहीं मानेंगे कि सब बच्चों को नब्बे और सौ मिल गया है तो अभी हम ओरिजिनल वाले बच्चे क्या करें, आवेदन ना करें या घर बैठें, क्योंकि जॉब उनको मिलेगी जो फ्री में सौ परसेंट पाए हैं और अब फ्री में जाके नौकरी भी पा जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए सिक्सटी परसेंट वाले लोग सिलेक्शन बिल्कुल नहीं, सिक्सटी परसेंट का भी कोई भी चांस नहीं है कम परसेंट वालों को लिए, मैं यही बोल रहा हूँ। सर मेरा टेंथ में नाइन्टी फोर पॉइंट फाइव है, बिलासपुर छत्तीसगढ़ से हूँ, कैटेगरी बताना आप भूल गए हैं, परसेंट आपके अच्छे हैं, अगर आप कहीं ना कहीं एस सी एस टी से होंगे तो आपका नाम आएगा। सर नाइन्टी फोर परसेंट है मेरा, ओ बी सी हूँ, एम पी से, ओ बी सी और एम पी से हूँ, हो जाएगा। आपको इंतजार करना पड़ेगा चौथी या पाँचवीं लिस्ट तक, क्योंकि ओ बी सी का भी हंड्रेड में हंड्रेड कट ऑफ गया है। इकसठ परसेंट वालों का क्या होगा, नाम नहीं आएगा इस लिस्ट में। सेवेंटी परसेंट का आपको साइकिल सिक्स का इंतजार करना होगा। इसके बाद देखिए सर मेरा सेवेंटी सेवन है, सी बी एस ई में एस सी नॉर्थ ईस्ट। देखिए नॉर्थ ईस्ट एक ऐसा आ, सर्कल डिवीज़न माना जाता था अभी तक जहां पे कम परसेंट वालों का नाम आता था, लेकिन आपने मणिपुर यहां पे डाला हुआ है तो आपको इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि मणिपुर को छोड़ के बाकी सभी क्षेत्र का कट ऑफ जारी किया जा चुका है, तो मणिपुर का जब आएगा तो देखा जाएगा कट ऑफ वहाँ पे कितना गया है। उसके बाद देखिए सर टोटल कितनी लिस्ट लगने वाली है ज़रा एक्सप्लेन करोगे? बिल्कुल करेंगे। लिस्ट आपकी नवंबर 2023 तक आएंगी, जब तक ये भर्ती प्रक्रिया चलेगी। नवंबर 2023 भर्ती प्रक्रिया की आखिरी डेट है, वहाँ तक आपकी लिस्ट आएगी। और अभी जो है तो जुलाई चल रहा है, यानी कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, अभी जुलाई को छोड़ के चार महीने बाकी हैं और जुलाई के आखिरी हफ्ते में पच्चीस से तीस के बीच में एक मेरिट आनी है। तो टोटल आपकी पाँच से छः मेरिट आ सकती हैं इस दिए गए समय में, और ये तब आएंगी जब आपकी सीट खाली रह जाएंगी। सीट कितनी बची है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। सर सत्तावन में होगा कि नहीं, हमें कितने बार फॉर्म अप्लाई किया पर अभी हुआ नहीं। जी आपने चालीस हज़ार पे आवेदन किया, अड़तीस हज़ार वाली भर्ती के लिए आवेदन किया, आपका नाम नहीं आया तो अब बारह हज़ार पे आपका नाम बिल्कुल भी नहीं आएगा अगर आपके सत्तावन जनरल या ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं। पीडब्ल्यूडी से हैं तो अलग बात है, लेकिन नॉर्मल कैटेगरी से होने के बाद आपका नाम नहीं आएगा। सर सड़सठ परसेंट का कोई चांस है लिस्ट में? बिल्कुल नहीं। यूआर कैटेगरी से सड़सठ आप इस वैकेंसी के अंदर बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस पदों वाली भर्ती के अंदर भूल जाइए कि आपका नाम आएगा। और ये नहीं है कि ऐसे ही परसेंट बन गई है, एट एंड नाइन्थ क्लास के अकॉर्डिंग हमारी परसेंट बनी है। देखिए जो मैं भी वही बोल रहा हूँ, जो कोरोना वाले बच्चे हैं, हालांकि कुछ बच्चे जो है तो टेंथ में एक स्कूल में अगर पचास बच्चे हैं तो उसमें पाँच से दस बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ने वाले हैं, बाकी चालीस बच्चों को फ्री का दिया गया है वो मैं मानता हूँ, लेकिन दस बच्चों को जो दिया गया है वो भी अच्छी बात है। यहाँ पे जो जिनके एट और नाइन्थ में परसेंटेज थे, अच्छे परसेंटेज थे, उनको देना वाजिब था कि नब्बे परसेंट प्लस उनको दे दे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं, एक क्लास में सभी बच्चे टॉपर नहीं हो जाते, चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल के हों चाहे वो प्राइवेट स्कूल के हों, जिनको पास होने के लिए नाइन्थ में लगा रहता है उनको सौ परसेंट देना कहीं की आ, कम से कम इतनी होशियारी तो नहीं बनती है कि न्याय हो। यहाँ पे देखिए, I am a P W D certificate candidate of U T Jammu Kashmir postal circle and I have filled the form of G D S cycle six. यहाँ पे अभी आया नहीं है, लेकिन ये जो है तो स्पेशल ड्राइव वाले को बोल रहे हैं। In my nearest district Udhampur of Jammu division of post office G D S cycle six and I have a disable certificate of fifty percent of disability in my certificate and I have got sixty six percentage of mark in my class tenth grade and I have passed out my class tenth in the uh, year two thousand fourteen from J K boss. So is there any chance of getting a new seat in this recruitment of G D S cycle six? देखिए पहला तो डाउट ये है कि साइकिल सिक्स की वैकेंसी ये नहीं है, ये पाँच हज़ार नए बी ओ यानी कि ब्रांच ऑफिसेस ओपन होने की वजह से जल्दी से जल्दी स्पेशल ड्राइव करके वैकेंसियों के नोटिफिकेशन आउट किए गए थे। साइकिल सिक्स की वैकेंसी आपको सत्रह जुलाई तक देखने को मिलेगी, जहां पे तीस हज़ार प्लस पोस्टें रहेंगी ए बी पी एम, बी पी एम और डाक सेवक की। उसके लिए आप लोग आसानी से आवेदन कर सकते हैं। अभी दूसरा डाउट कि आपका नाम आएगा कि नहीं। देखिए पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, कह नहीं सकते, देश में पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट ज़्यादा होते नहीं, ज़्यादा आवेदन नहीं करते, तो कहीं ना कहीं नाम आपका आ भी सकता है। सर जो करेक्शन हुआ था उसका रिजल्ट कब तक आएगा gds में? देखिए करेक्शन का ही रिजल्ट जारी है, जब करेक्शन हुआ है उसके बाद ही रिजल्ट आ रहा है। सब ऐसे क्यों कहते हैं कि कोरोना वाले फ्री में नौकरी ले रहे हैं, आप सबको नहीं पता, हमने लास्ट तक पढ़ाई की और बहुत मेहनत की, एग्ज़ाम ही तो नहीं लगी बस। देखिए, कुछ बच्चों का मैं बोल रहा हूँ कि टेंथ में जो है तो अच्छे परसेंट वो बना लेते, चाहे वो प्राइवेट के स्कूल के हों चाहे सरकारी स्कूल के हों। नाइन्थ में भी अच्छे उनके परसेंट थे, उन्होंने टेंथ में मेहनत करी, बस एग्ज़ाम नहीं हुआ क्योंकि सरकार ने भी असमंजस बना के रखी थी एग्ज़ाम होगा कि नहीं, और आखिरी पॉइंट पे उन्होंने बोला कि एग्ज़ाम नहीं होगा। मैं बात उन लोगों की नहीं कर रहा हूँ जो कि साल भर पढ़ते रहे हैं, जिनके आठवीं में और नौवीं में अच्छे परसेंट आए हैं। मैं बात उन उनमें कर रहा हूँ जिसमें पचास बच्चों में दस बच्चे तो होशियार हैं, चलो उनको दे देते हैं, लेकिन चालीस बच्चे जो कि एवरेज थे या जिनको पास होने के लिए भी लगा था, उनको भी सौ परसेंट देना कहीं का न्याय नहीं हुआ। और न्याय हुआ भी तो ठीक है, अपने फील्ड में हुआ, अपने स्कूल में हुआ, लेकिन GDS की वैकेंसी के अंदर तो बिल्कुल भी जो ओरिजिनल बच्चे हैं उनको न्याय ये नहीं लगेगा। इसके बाद देखिए 66, 61 और 76 परसेंट वालों का क्या होगा, बिल्कुल भी अभी चांस नहीं है। पी डब्ल्यू बी डी बी में है तो आपका चांस हो सकता है, वो भी अरुणाचल डिवीजन से। सर मेरा 95 परसेंट है, कैटेगरी बताना पड़ेगा हरियाणा से, क्योंकि पिछली बार हरियाणा का कट ऑफ देखा था आपने, सौ में सौ गया था। उसके बाद भी काफ़ी सारे कमेंट आए, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जिनका रिप्लाई मैं अगली वीडियो में कर दूंगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैंने ऑलरेडी इतने क्वेश्चंस को पिक कर लिया है जहाँ पे आपकी टाइमिंग जो है वीडियो की काफ़ी लंबी हो गई है। अभी देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपका रिजल्ट कब आएगा। पच्चीस से लेकर तीस जुलाई यानी कि जुलाई के आखिरी हफ्ते में आपका सेकंड लिस्ट जारी होगा। दस हज़ार प्लस बच्चों का नाम अभी भी आएगा, क्योंकि लगभग बीस परसेंट बच्चों ने ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाए हैं लगभग। इसके अलावा कट ऑफ में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, एक दो परसेंट ऊपर नीचे होगा। बाकी आपको इंतजार करना चाहिए, नाम आप लोग जरूर चेकआउट करें। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।